हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से Astroguru चैनल पर। मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूं tarot with Krishna में आज एक नया सेशन, और ये सेकंड पार्ट है कि आपका 2022 कैसा रहेगा राशि वाइज, यानी कि राशियों के अकॉर्डिंग जो ये टैरो रीडिंग मैं कर रहा हूं। मेष राशि का वीडियो आपने कल देख ही लिया था, आज टैरो राशि में फिर से मेष राशि का वीडियो आपने देख ही लिया था, और आज राशि चक्र की दूसरी राशि का नंबर है Taurus यानी वृषभ राशि। तो वृषभ राशि आज आपके लिए देखेंगे कि आपका 2022 कैसा रहने वाला है। तो हर बार की तरह इस बार भी तीन पाइल्स बनाई गई हैं जो आपकी स्क्रीन पर अब सामने दिखाई जा रही हैं एक साथ। Two of the swords pile number one, two of the cups pile number two और two of the wands pile number three रहेंगे। ये तीनों कार्ड्स थोट टैरो डेक से लिए गए हैं और तीनों कार्ड्स में से जो कार्ड आपको ज़्यादा अट्रैक्टिव लगता हो, अपनी ओर आकर्षित करता हो, जिस कार्ड के साथ आपको अपना एक लगाव महसूस होता है, उसे ही अपनी पाइल मान लें और उसी के अकॉर्डिंग इस वीडियो को देखें। हर बार की तरह इस बार भी टाइम स्टैम्प्स डिस्क्रिप्शन में दे दिए गए हैं, तो टाइम स्टैम्प्स पर क्लिक करके आप अपने पाइल की वीडियो को डायरेक्टली देख सकते हैं, अपने पाइल की रीडिंग को डायरेक्टली सुन सकते हैं। पूरा वीडियो फास्ट फॉरवर्ड हो जाएगा। नए व्यूवर्स का मैं स्वागत करूंगा जो पहली बार मेरे साथ जुड़े हुए हैं Astroguru चैनल पर। Astroguru फैमिली में आप सभी का स्वागत है। चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन प्रेस करिए ताकि नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलनी शुरू हो जाए। और मेरे पुराने सब्सक्राइबर्स और व्यूवर्स, आप सभी का मैं बहुत बहुत शुक्रगुजार हूं, आभारी हूं आपके सहयोग, आपके प्यार के लिए। तो वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले आपको याद करा दूं कि मैं एक प्रोफेशनल टैरो रीडर भी हूं। तो आपकी स्क्रीन पर ये जो नंबर आ रहा है, आप इस नंबर के ऊपर कांटेक्ट कर सकते हैं अगर मुझसे अपने लिए एक पर्सनल रीडिंग सेशन चाहते हैं तो। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और मिलते हैं आपकी पाइल में। हेलो पाइल नंबर वन, आप सभी का स्वागत है। टू ऑफ द सोर्ड्स नाम का कार्ड आपने चूज किया था अपनी पाइल के रूप में। तो चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं कि वृषभ राशि के लोगों के लिए 2022 ये 2022 कैसा रहने वाला है। ये साल क्या चीजें आपके लिए आती हैं, ये सारी चीजें हम देखते हैं। आपके लिए मेरे पास जो पहला कार्ड अपीयर हुआ है यह है टू ऑफ द, हाँ जी, टू ऑफ द कप्स का, मुझे लगा थ्री तो नहीं है। <laughs> उसके बाद में कार्ड नंबर टू आपके लिए अपीयर हुआ है द लॉर्ड। मैं बता दूं कि ये ड्राइड क्राफ्ट टैरो है, तो इसमें जो द लॉर्ड है ये बिल्कुल वही पोजीशन है जो द एम्परर की ट्रेडिशनल टैरो डेक में होती है। आपके लिए कार्ड नंबर थ्री अपीयर हुआ है king of the wands. Card number four के रूप में आपके लिए जो कार्ड मेरे पास अपीयर हुआ है ये है फेरिल्ट, इसका नाम है फेरिल्ट। तो ये थोड़ा सा डिफरेंट कार्ड है, ये द टेम्परेंस को रिप्रेजेंट करता है। कार्ड नंबर फोर्टीन है ये।
और लास्ट कार्ड आपके लिए जो अपीयर हुआ है यह है नाइन ऑफ द पेंटिकल्स। तो पांच कार्ड मेरे पास अपीयर हो चुके हैं। अप्रॉक्सीमेटली ये भी ट्रेडिशनल टैरो डेक ही है। इसको यहाँ रख देते हैं साइड में, बिल्कुल। तो पाइल नंबर वन आपने टू ऑफ द सॉर्ड्स को चूज किया था। मैं आपको बता दूं, two of the swords tarot card में एक अहम भूमिका रखते हैं और इनकी जो पोजीशन है उस पोजीशन के अकॉर्डिंग ये कभी-कभी सफलता, कभी-कभी असफलता, कभी-कभी दोहरी सफलता भी दिखाते हैं और उसी तरह से दोहरी असफलता भी दिखाते हैं। तो ये अपने आप में बहुत ही यूनिक और बढ़िया कार्ड है। तो फिलहाल शुरुआत करते हैं, आपके जीवन के बारे में थोड़ी सी जानकारी लेनी शुरू करते हैं। पिछले कुछ समय से आप अपने चीज़ों को और सिचुएशंस को जो बैलेंस करने की कोशिश कर रहे हैं और इस कोशिश में आप काफ़ी हद तक कामयाब हो रहे हैं, इसके लिए आपको बधाई, कॉन्ग्रेचुलेशंस। लेकिन समाज में जो आपकी पोजीशन पहले से अलग हुई है, स्ट्रांग हुई है, कई मामलों में जहां आप स्ट्रांगनेस चाहते थे वहां नहीं हुई, लेकिन कई मामलों में जहां आपने जैसा सोचा वैसा भी हुआ है, तो इसकी वजह से पिछले एक्सपीरियंसेस आपके थोड़े बढ़िया भी गए हैं, बेटर भी गए हैं। संबंधों, प्रेम संबंधों, वैवाहिक संबंध इत्यादि में अगर आपने चीजों को और सिचुएशन को ठीक रखने की कोशिश करी होगी, यहाँ कंडीशन है कि अगर आपने करी होगी तो चीजें ठीक रही होंगी और अगर आपने उन्हें छोड़ दिया होगा तो वे चीजें जो ठीक हो सकती थी ठीक नहीं हुई और हाथ से निकली हैं। 2022 आपका कैसा रहेगा इसकी बात करते हैं। सबसे पहले तो ये समझ लें कि ये साल अगर आप अपने व्यक्तित्व को थोड़ा नॉर्मल और न्यूट्रल रखते हैं तो इस साल आप बहुत ज़्यादा गेन कर सकते हैं, फायदा उठा सकते हैं। कैसे? सबसे पहले तो आपके बेहतर संबंध बन जाएंगे। संबंध का मतलब केवल प्रेम संबंध नहीं है, संबंध का मतलब व्यापारिक संबंधों से, प्रेम संबंधों से, मित्रवत संबंधों से भी है। तो अगर आप थोड़ा सा न्यूट्रलनेस रखते हैं अपने अंदर, बहुत उतावलापन नहीं रखते हैं, तो इस चीज़ की पूरी संभावना है। अगर किसी विषय पर आप उधेड़बुन में हैं या परेशान हैं पिछले कुछ समय से कि काम आपका नहीं हो रहा, अटक गया है, रुक रहा है, तो वो काम भी आपका होने की संभावना 2022 में बनी हुई है। और साथ ही साथ 2022 में सम्मान की वृद्धि होगी, आपके सामाजिक सम्मान स्पेशली आपका बढ़ेगा। अगर सोशल मीडिया अकाउंट पर आप अपनी प्रेजेंस को अच्छी बनाना चाहते हैं तो उसमें यह साल बहुत हेल्प करने वाला है। लेकिन चीजें और सिचुएशंस, यानी कि लोग और सिचुएशन दोनों को मैनेज करने का आपका जो नजरिया है, इसमें थोड़ा आपको बदलाव करने की जरूरत है। प्रायोरिटी पर खुद को रख करके जब आप बदलाव चाहते हैं तब गड़बड़ होती है। आपको स्वयं को न्यूट्रल रखना होगा। जितना न्यूट्रल आप स्वयं को रख पाएंगे, चीजें उतनी आपके लिए बेटर और अच्छी रहेंगी। भविष्य में भी आ, मतलब 2022 में चीजें आपके लिए, देखिए 2022 आपके लिए बढ़िया है, ठीक है, कोई मिला जुला नहीं है, एक्चुअली अच्छा दिन, अच्छा साल रहेगा।
सिचुएशन इस तरह होगी कि आर्थिक क्षेत्रों में प्रगति, जॉब के क्षेत्रों में प्रगति दिखाता है और ये जो 2022 है ये आपको प्रेरित करेगा कि आप इस 2022 में कुछ ऐसा करें जिसका परिणाम आपको अगले कई सालों तक उठाना पड़े, मतलब उसका फल आपको मिलता रहे। जैसे कहते हैं ना कि अगर आपने एक अच्छा इन्वेस्टमेंट किया तो उसका ब्याज आपको मिलता रहता है बराबर, तो भले बैंक से ही मिले <laughs> तो वो एक सिचुएशन यहाँ पर दिखाई देती है। लेकिन साथ ही साथ अगर आप सिर्फ अपने आप पर डाउट कर जाते हैं और स्वयं से घबरा जाते हैं तो ये चीजें आपके पक्ष में नहीं आएंगी। चूंकि चीजें तब आपके पक्ष में नहीं होंगी, इसलिए आपको सावधान रहना चाहिए और सिचुएशन को अपने फेवर में ला करके रखने की पूरी पूरी कोशिश करनी चाहिए। 2022 आपका बढ़िया रहेगा। समाज में जैसा मैंने बताया प्रतिष्ठा तो बढ़ेगी, लेकिन इस 2022 में प्रतिष्ठा के साथ साथ आपके प्रभाव में भी वृद्धि होगी। आप अगर राजनीति से जुड़े हुए हैं, पुलिस प्रशासनिक सेवा इत्यादि से जुड़े हैं, सेना से जुड़े हुए हैं या टीचिंग लाइन से जुड़े हुए हैं, तो आपकी प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी आमूलचूल। और अगर आप व्यापारिक मामलों में जुड़े हुए हैं तो आपकी जो इमेज है वो सफल बिजनेसमैन की हो सकती है। स्टूडेंट अगर आप हैं तो इस साल आप बहुत अच्छा परफॉर्म कर सकते हैं। लेकिन ये जो अलग अलग एस्पेक्ट हैं इन पर थोड़ा डिटेल में चलिए चर्चा करते हैं। अब जेन कार्ड्स निकालता हूं मैं आपके लिए, यानी कि <laughs> ओशो जेन कार्ड्स। <clears throat> तो ओशो जेन कार्ड्स मेरे हाथ में हैं और चलिए देखते हैं कि ये आपके लिए क्या इंफॉर्मेशन लेकर के आए हैं। आपके लिए मेरे पास जो पहला कार्ड अपीयर हुआ है ये है कंट्रोल का, और ये आया है आपके लव लाइफ के लिए। ठीक है, लव लाइफ में अगर आप नियंत्रण या नियंत्रक की भूमिका चाहते हैं तो फिर प्यार कहां, समझिए ना। अगर किसी को प्यार करते हैं तो उसको नियंत्रित नहीं करना चाहिए, क्योंकि प्यार तो वो है जो स्वतः अपने आप से आए। अगर आपके नियंत्रण की वजह से कोई आपको प्रेम करता है तो वो प्रेम नहीं है, वो वस्तुतः एक तरह की सर्विस है जो वो पर्सन आपको डर के मारे दे रहे हैं। तो इसलिए प्रेम पर अपने नियंत्रण को स्थापित करने की कोशिश ना करें। लेकिन इसका ये अर्थ नहीं है कि जिससे आप प्यार करते हैं या जो आपके जीवन साथी हैं या जो आपके लवर्स हैं उनको बिल्कुल उन्मुक्तता में छोड़ दें। यहां यह कार्ड आपसे यह भी कहता है कि आप अपनी पोजीशन को बनाने की कोशिश करें, हनक बनाने की कोशिश करें, उनको नियंत्रित करने का प्रयास ना करें। दूसरे ढंग से समझा देता हूं। यह कहता है कि अगर आपके प्यार में पवित्रता है, पहली चीज, अच्छा ये जो पवित्रता है ये माइनर सा लिया हुआ है, ये कहता है थोड़ी सी पवित्रता की जरूरत है। <laughs> मतलब आप भी देख सकते हैं, नजरें सेक सकते हैं, ऐसी कोई बाउंडेशन नहीं कि देखना ही नहीं है किसी को, वो नहीं करना, वो घोड़े वाला ऐसे नहीं लगाना है, ठीक है। तो देख सकते हैं, देखने में क्या जाता है, देख लीजिए, देखने में तो दुनिया में सब बहुत सुंदर है।
अच्छा, तो ये कहता है कि पवित्रता की थोड़ी जरूरत है, लेकिन सबसे ज्यादा जो जरूरत है वो है अनुशासन की। पवित्रता और अनुशासन में फर्क है, दोनों बहुत ही अलग-अलग चीजें हैं। पवित्रता आपको किसी धार्मिक कृत्य से जोड़ देती है जहां आप बाउंड फील कर सकते हैं, ठीक है। जैसे किसी धार्मिक कार्यक्रम में गए तो वहां जूते उतार के जाएं तो आप एक कभी बंधन भी फील कर, अरे यार जूते उतारना पड़ेगा। लोग बड़ा आजकल तो मॉडर्नाइज हो गए हैं तो बड़ी क्रिटिकलिटी हो जाती है लोगों को। तो ये कहता है कि अनुशासन में आ जाइए। अनुशासन क्या है? अनुशासन आपके अंदर से आता है, ठीक है, स्वतः आता है। तो <laughs> ये चीज अपने आप में जब आ जाएगी तब आपकी हनक बढ़नी शुरू होगी। अब हनक क्या होता है? आ, हनक पता नहीं कौन सी भाषा का शब्द है। इसका अर्थ होता है हिंदी में प्रभुत्व। ये शायद उर्दू था हनक, इसका अर्थ हिंदी में होता है प्रभुत्व, ठीक है। प्रभुत्व का अर्थ जो है वो इंग्लिश में है कि आपका अपना एक ऑरा, एक आपकी, जिसको कहते हैं ना कि आपकी पावर दिखनी शुरू हो जाए। तो प्रेम में जब आप अनुशासनात्मक रूप में आ जाएंगे तो आपके प्रेम में एक ऐसी पावर, ऐसा प्रभुत्व आएगा जो आपके लवर, आपके प्रेमी को आपके प्रति अनुशासनात्मक रहने के लिए प्रेरित करेगा। इस 2022 में आपके द्वारा किए गए कार्यों का एक रिफ्लेक्शन आपको अपने लवर या अपने जीवन साथी से मिल सकता है। इस बात का ध्यान रखें। आप गड़बड़ करेंगे वो भी करेंगे, आप थर्ड पार्टी कर लेंगे शायद वो भी करें, तो पता लगा थर्ड थर्ड मिलकर के फोर पार्टी हो गए, मतलब होता है ना दो आप फिर दो वो, तो मिलकर के चार पार्टी हो गए, तो थर्ड पार्टी नहीं फोर पार्टी सिचुएशन हो जाएगी। तो इसलिए ये सब ना करें। और सिंपल सी चीज है, आप जितना नॉर्मल रहेंगे, जितना न्यूट्रल रहेंगे, सामने वाला भी उतना नॉर्मल उतना न्यूट्रल रहेगा। जितना प्यार करेंगे सामने से उतना प्यार आएगा, बिल्कुल मिरर हो रहा होगा। नेक्स्ट आपके लिए फैमिली। फैमिली के लिए मेरे पास जो कार्ड आया है, this one is slowing down. परिवार के मामले में स्लोइंग डाउन का कार्ड कहता है चीजों को धीरे चलने दें, जल्दीबाजी ना करें। क्यों? क्योंकि परिवार में अगर आप जल्दबाजी में कोई भी काम करते हैं या कदम उठाते हैं तो वो परिवार में आपकी इमेज को गिराता भी है। हालांकि परिवार से जुड़े मामले जो डिसीजन ले लिए गए हैं, जैसे कभी होता है ना कि डिसीजन ले लिया कि जी अब ये होना है, उस काम को ये कार्ड कहता है जल्दी कर दीजिए, फिर वहां स्लोइंग डाउन नहीं होना है, ठीक है, वहां कच्छप गति नहीं लेनी, कच्छप मतलब कछुआ, टर्टल, तो वहां आपको तेजी दिखानी है, लेकिन जब तक अभी किसी पॉइंट पर नहीं पहुंचे तब तक धीमे चलें, जल्दीबाजी ना करें। परिवार के मामले में आपका जो व्यवहार है और परिवार का आपके साथ का जो बिहेवियर है, ये लॉन्ग लास्टिंग है, बड़े लंबे समय तक चल सकता है या चलेगा।
इसलिए परिवार के प्रति अपने आग्रह और अपने विचारों को नियमित और संयमित दोनों रखें। अब कहता है नियमित और संयमित, नियमित मतलब आप जो सोचते हैं उसमें कम्युनिकेशन का गैप ना लेकर आए कि आप चाँद पर जाने की सोच रहे हैं, फैमिली मार्स पे, तो फिर गड़बड़ हो जाएगी ना, फिर जाएँगे कहां पर, तो आधा परिवार चाँद आधा मार्स, ऐसा हो जाएगा। तो कम्युनिकेशन का गैप नहीं बनाना, यह है पहला। लेकिन संयमित रहने को कहता है, ठीक है। संयमित रहने का मतलब क्या बोल रहे हैं, फिल्टर भी लगा लेना। जैसे वो कभी-कभी कहते हैं ना, कुछ लोग होते हैं जिनके दिमाग और मुंह में फिल्टर नहीं होता, बीच का फिल्टर खराब होता है, तो जो दिमाग में आता है वो मुंह से बोल देते हैं <laughs> और वही गड़बड़ होती, मार भी खा जाते हैं। तो परिवार में तो अक्सर मार खाते रहते हैं लोग, ऐसे होते हैं ना थोड़े से लोग। तो आपके साथ अगर ऐसी प्रॉब्लम नहीं है तो इस प्रॉब्लम को बनने भी नहीं देना है। सिचुएशन में कब क्या कहां कैसे बोलना है, इस चीज का भान फैमिली में ज्यादा रखना है आपको, क्योंकि कभी-कभी परिवार में क्या होता है कि हम बड़े ही नॉन फॉर्मल हो जाते हैं। तो जब हम नॉन फॉर्मल होते हैं और औपचारिकताएं नहीं होती, भेद नहीं होते, तो हम कुछ भी बोल देते हैं, इसका ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट आपके फिनांस से जुड़े मामलों पर आया है शेयरिंग। अब शेयरिंग का कार्ड कहता है फिनेंशियल मामलों में अपनी ग्रोथ पर फोकस हो जाना है। शेयरिंग, शेयरिंग का मतलब बांटो, दे दो दूसरे को जो आपके पास है। लेकिन ये कहती हैं कि अपनी ग्रोथ के मामले में बिल्कुल फोकस हो जाना है, और जब आप अपनी ग्रोथ पर फोकस होंगे तो ग्रोथ होगी और अच्छी खासी होगी। जब ग्रोथ हो तो उसमें थोड़ा सा आप धार्मिक चीजों पर लगा दें। धार्मिक चीजें जैसे जो आपके सनातन, आपके धर्म को आगे बढ़ाने में योगदान दे रहे हैं, ऐसे लोगों की को सपोर्ट करें। जैसे आजकल बहुत सारे लोग हैं, मैं मतलब पर्सनली बता रहा हूँ, बहुत सारे लोग हैं जो आ, मंदिरों वगैरह में दान नहीं करना चाहते हैं या अदरवाइज ऐसे दान नहीं करना चाहते हैं जो आ, उनको लगता है कि शायद मिसयूज होगा। तो धर्म के उत्थान में जो लोग लगे हुए हैं, धर्म को बचाने में जो लोग लगे हुए हैं, उनको आप दान करें। इस तरह से थोड़ा सा सोचें। लेकिन इसमें ऐसा नहीं करना है कि बस अब कृष्णा ने बोल दिया तो जो मिला पहला पर्सन ले भैया पैसा पकड़, ये नहीं करना। सोचिए, एनालाइज करिए उस पर्सन को। अगर आपने किसी को आइडेंटिफाई कर दिया कि भाई इसको दे देते हैं हम, अपने जो इनकम होती है उसका चलो एक परसेंट दो परसेंट दे देते हैं, या जो भी पार्ट आपको देना है, तो उसको एनालाइज करिए कि ये व्यक्ति योग्य है या नहीं। सौ रुपया भी दे रहे हैं तो उसका भी एनालाइज असेसमेंट कर लीजिए कि ये व्यक्ति सौ रुपए के लायक है या नहीं। नहीं है तो मत दीजिए, ठीक है, इस चीज को समझिए। फिर फिर क्या होगा, अब यहां पर जैसे ही नहीं है मत दीजिए कहा, ये कहती हैं कि अब उस कंडीशन में तुम्हें क्या करना है, मदद करिए उनकी जो वाकई मदद के हकदार हैं, जिनको सचमुच मदद चाहिए। तो यहां फाइनेंशियल मामलों में आपकी ग्रोथ भी हो रही है। फाइनेंशियल मामलों में आपको अपने जो धर्म के प्रति, यानी जो भी धर्म आप मानते हैं उसके प्रति जो लोग आगे बढ़ रहे हैं या जो लोग उस धर्म को बचाने का कार्य कर रहे हैं, ठीक है, उनके प्रति अपने आप को थोड़ा समर्पण भाव में लाइए अथवा किसी गरीब की मदद करिए। और यहाँ गरीब को खोजना नहीं है, जो आपको दिखे कि हाँ इसकी मदद की जरूरत है। हो सकता है आप किसी कंपनी में बॉस हो, आपका कोई एम्प्लॉय हो जिसकी सैलरी कम हो, उसे सैलरी की जरूरत हो, उसकी सैलरी बढ़ा दीजिए, ये भी बहुत बड़ी मदद हो गई, ठीक है, इकोनॉमिकल ही तो हेल्प हुई। तो इस तरह से अपने आप को समझें कि सोचें, जरूरी नहीं कि हर चीज पैसे से हो कि आप किसी को हजार दस हजार रुपए ही देंगे। हो सकता है आप उस पर्सन की जॉब लगने में हेल्प कर दें, ये उसकी इतनी बड़ी इकोनॉमिकल हेल्प है जो आपके दस हजार रुपए के लिए भी, मतलब दस हजार रुपए भी बेकार हैं जिस पर, क्यों? क्योंकि दस हजार आप देते महीने दो महीने में खर्च हो जाते, लेकिन अब उसकी अगर जॉब लग गई है छोटी सी तो उसका पूरा साल निकल सकता है। तो ये भी आर्थिक मदद है। ऐसा नहीं है आर्थिक मदद जो बाबा लोग पढ़ाते हैं ना कि बच्चा जो कमाते हो दस प्रतिशत इधर ले आओ, तो वो नहीं करना, ठीक है, क्योंकि वो कभी-कभी आपने सुना होगा कहते हैं तुम यहाँ एक रुपया दोगे वहां दस लाख मिलेगा, एफडी थोड़ी चल रही है यहाँ पर, है फिक्स्ड डिपॉजिट नहीं होती स्वर्ग में, और न स्वर्ग में आप जमीन खरीद सकते हैं। तो इसलिए इस चीज का आपको ध्यान देना है। ऑक्यूपेशन के मामले, ऑक्यूपेशन मतलब आप जो जॉब या बिजनेस करते हैं उसमें द रिबेल का कार्ड आया है आपके लिए, सिंपल सा बड़ा प्यारा कार्ड है द रिबेल। द रिबेल का जो मतलब नहीं जानते उनको बता दूं, इसका मतलब होता है विद्रोह, विद्रोही। आपको विद्रोही की तरह से काम करना है। विद्रोही की तरह कैसे काम करेंगे? जो बिजनेस आप कर रहे हैं, कभी-कभी होता है ना कि आप एक ही रूटीन पर चले जा रहे हैं, वो क्या बोलते हैं उसको कि आ, एक ही लाठी पीटे चले जा रहे हैं। लाठी पीटे मतलब मिल गया तो बस अब उसी को बजाय चले जाना, ध्यान ही नहीं दे रहा दुनिया में क्या हो रहा है, whatever happening in the world I don't know या we don't know, तो वो आपको नहीं करना है। ऑक्यूपेशन के मामले में आप अपने बिजनेस या अपनी जॉब से रिलेटेड मामलों में कुछ ऐसा करने का प्रयास करें जिसके बारे में सिर्फ सोचते हैं, करते नहीं हैं आप। छोड़ दूंगा ये नौकरी और बहुत बढ़िया नौकरी खोज लेंगे, ऐसी कि तैसी इस कंपनी की, तो करिए ना, कौन रोक रहा है? पिछले चार साल पांच साल दस साल से क्यों लगे पड़े हैं उसी में? आगे निकल जाइए। 2022 इसमें हेल्प करेगा आपकी। बिजनेस के मामलों में जो प्लान होता है कि अरे मैं तो अपनी दुकान को बहुत टॉप का कर लूंगा, ऐसा करेंगे वैसा करेंगे ये करेंगे वो, तो करिए उस चीज को, प्लान मत करिए। क्यों? क्योंकि प्लान करने में तो बहुत समय निकला भी है। लेकिन अगर आप किसी इंडस्ट्री वगैरह में काम करते हैं या इंडस्ट्रियल मालिक हैं, मीन्स आप अगर हो सकता है करोड़पति अरबपति हो, मुकेश अंबानी हो, मेरा वीडियो देख रहे हो, हाय मुकेश भाई, <laughs> तो आपके लिए एक अलग ही मैसेज है, और वो ये है कि आपको अब अपनी सोच से थोड़ा विद्रोह करना है। ये सिर्फ इंडस्ट्रियलिस्ट के लिए आया है। सोच से कैसे विद्रोह करेंगे? आपका अपना सोचने का जो पैटर्न है, उस पैटर्न में क्या ऐसी चीज है जिसे आप पीछे छोड़ आए हैं? जब आपने शुरुआत करी थी और आप ध्यान रखते थे कि मैं जब उस पोजीशन पे पहुंचूंगा तो ये सोचूंगा या ये सोचूंगी, उस चीज को जो छोड़ आए हैं उसे लेकर के वापस आइए जीवन में।
और यही आपके जीवन के विद्रोह का बायस भी बनेगा, यही आपके ऑक्यूपेशन को और ऊंचाइयों पर ले जाएगा। ये चीजें अगर आप करते हैं तो अपने ऑक्यूपेशन के मामले में और ज्यादा ग्रोथ 2022 में प्राप्त कर लेंगे। एजुकेशन के मामले की बात करते हैं। एजुकेशन के मामलों के लिए मोरालिटी का कार्ड मेरे पास आया है, बहुत प्यारा कार्ड एजुकेशन के लिए, मतलब गजब, मेरा तो आंसू नहीं निकले बस, बाकी दिल भर आया है। मोरालिटी, नैतिकता, ठीक है, मैं तो, मुझे तो लग रहा है कुछ नहीं कहना चाहिए <laughs> इतना ही काफी है कि मोरालिटी का कार्ड आपके लिए आया। शिक्षा के मामले में वृषभ राशि पाइल नंबर वन, आप अपने आप से पूछें क्या आप सही काम कर रहे हैं? क्या आप खुद अपनी शिक्षा, अपनी पढ़ाई से संतुष्ट हैं? क्या एजुकेशन के मामले में जो आप कर सकते हैं, कभी-कभी होता है ना आप एजुकेशनल जॉब में होते हैं तो एजुकेशन के मामले में आपके योगदान भी होते हैं, तो कहता है कि उस चीजों में भी अपने आप को परखें कि जो आप कर सकते हैं क्या एक्चुअली आप कर रहे हैं। अगर नहीं कर रहे तो डॉट डॉट डॉट, अब उस डॉट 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 में कुछ भी भर लीजिए, जो मर्जी करे। ध्यान रखिए, और सिर्फ ध्यान रखिए नहीं, अगर आप स्टूडेंट हैं तो ध्यान करिए भी, क्योंकि ध्यान ही है जो आपके फोकस को बढ़ाएगा, ध्यान ही है जो ध्यान को बढ़ाता है। टीचर कहते हैं ना ध्यान दो, लेकिन बताते नहीं ससुरे कि कैसे ध्यान दो। हाँ, कभी नहीं बताते ना स्कूल में, कहते हैं हाय ध्यान दो सब लोग, सारे बच्चों ध्यान दो। अरे बताओ तो भैया ध्यान कैसे देगा, टेक्निक तो बताओ ध्यान देने की। आंखें बंद करके कॉन्सेंट्रेट होइए एक पॉइंट के ऊपर। अगर आप स्टूडेंट हैं और आपको कॉन्सेंट्रेशन की प्रॉब्लम है तो सिंगल पॉइंट पर कॉन्सेंट्रेट होने की कोशिश करिए। सिंगल पॉइंट पर कॉन्सेंट्रेशन कैसे होता है? सिंगल पॉइंट पर कॉन्सेंट्रेशन दो तरीके होता, हो, हो सकता है। या तो आप किसी एक बिंदु पर, किसी एक पॉइंट पर अपनी कॉपी पर कोई पॉइंट बना लें और उसको एक मिनट के लिए ध्यान से देखें, दूसरी चीजें नहीं दिखनी चाहिए, भूल जाइए सब कुछ। यह है पहला। दूसरा तरीका है किसी एक सब्जेक्ट को इंटेंशन के साथ, ध्यान के साथ, होश के साथ पढ़ना शुरू करें या उस पर काम शुरू करें और अपने आप को यह बता के रखें कि मुझे इंटेंशनली इतने टाइम से इतने टाइम इसी सब्जेक्ट में इन्वॉल्व रहना है, अब चाहे दुनिया जल के राख हो जाए, मुझे इस सब्जेक्ट को नहीं छोड़ना, हटना नहीं है, ऐसी की तैसी सबकी। ठीक है, मम्मी पानी मांगे मत दीजिए, उठिए मत, उनको यह भी मत बोलिए कि मैं पढ़ रही हूं, इग्नोर। जब वो कभी आए तो वो देखिए ऐसे बुक लेकर ऐसे घुसे रही है उसी बुक, तो उनको लगेगा अरे मेरी बिटिया तो अर्जुन बन गई, मेरा बेटा तो अर्जुन बन गया, चिड़िया की आंखें दिख रही है इसको, सुनाई नहीं दे रहा इसको, खुशी होगी। ठीक है, अब बात करते हैं आपके हेल्थ की। चलिए, हेल्थ के मामले में आपके लिए कार्ड आया है पास्ट लाइफ्स। बहुत प्यारा कार्ड आया है पास्ट लाइफ्स, और इसका आना मतलब मुझे बहुत अच्छा लगा क्योंकि आपकी वर्तमान हेल्थ आपके पिछले कर्मों का नतीजा है और आपकी आने वाली हेल्थ वर्तमान का नतीजा होगा। अभी अभी आप अपनी हेल्थ के साथ जितना बुरा करेंगे उसका प्रतिफल आगे मिलेगा, जितना अच्छा पीछे कर चुके वो अभी मिल रहा है। तो दोनों चीजें इसी पर डिपेंड करती हैं। तो ये कहता है कि अगर हेल्थ वाइज आपने कुछ गलतियाँ करी और उन गलतियों की वजह से थोड़ा सा डिमोरलाइजेशन हुआ है तो उससे बाहर निकल आए। अगर आप अपने आप को गिल्ट में फील करते हैं तो उससे भी बाहर निकल आए। अगर आपको लगता है कि अभी भी पकड़ में है मामला और आप इंप्रूव कर सकते हैं, सुबह जॉगिंग नहीं कर सकते, वॉकिंग नहीं कर सकते क्योंकि भैया हम तो उठते ही 9 बजे हैं और 10 बजे ऑफिस जाना, कहां से दौड़ेंगे, तो रात में दौड़िए ना, खाना वाना खा लीजिए, उसके बाद में निकल जाइए जूता वूता पहन करके, अपनी गली में ही दौड़ दीजिए 4 चक्कर। कौन रोकता है गली में? कोई रोक लेगा? नहीं रोकेगा। और गली में जो छोटे मोटे डॉगीज होते हैं वो सब पहचानते हैं, है ना। जब ऑफिस से आते हैं तो क्या करते हैं, ऐसे सिर उठाते देखते कि अच्छा यही है, अरे ठीक, फिर सिर नीचे कर लेते हैं। <laughs> उनने तो भौंकना भी बंद कर दिया ना देख करके। तो मतलब शुरू हो जाइए, कहीं भी ना रुकिए, डरिए मत। और अगर कोई कहे भाई साहब रात को क्यों दौड़ते हैं, मजा आता है, इट्स अ फन, सिंपल। उसका हेल्थ वेल्थ मत बताइए। आपकी हेल्थ से रिलेटेड मामलों में आप अगर गलतियाँ करते जाएँगे तो प्रॉब्लम्स आ जाएँगी, और अगर गलतियाँ बंद कर देंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, तो एक नॉर्मल चीज है। लेकिन इस नॉर्मल चीज में जो एबनॉर्मल है वो ये है कि आपने जो गलतियाँ कर रखी हैं उन्हें सुधारने का मौका भी है 2022। तो इन चीजों पे ध्यान दीजिए। तो पाइल नंबर 1 आपके लिए ये थी आज की रीडिंग। आज की रीडिंग, आज का विषय आपको कैसा लगा, अपने एक्सपीरियंस, अपने अनुभव कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। शेयर भी करिए इस वीडियो को, हो सकता है आपके कुछ Taurus फ्रेंड्स हों जिनको इस वीडियो की जरूरत हो। चलिए अगले वीडियो में फिर मिलूँगा, तब तक के लिए bye bye. Hello pile number 2, आप सभी का स्वागत है आपकी रीडिंग में। टू ऑफ द कप्स का कार्ड आपने चूज किया था, जो आप मेरे बगल में देख सकते हैं। थोथ टैरो डेक से ये कार्ड लिए गए हैं। इस थोथ टैरो डेक के बारे में आपको बता दूँ, आ, बहुत महान tarot card रीडर थे। जैसा कि अगर आपने यूट्यूब पर देखा होगा तो बहुत सारी लड़कियाँ, महिलाएँ tarot card reading करती हैं और मेरे जैसे लड़के बहुत कम हैं। तो आ, दुनिया के जो सबसे बेस्ट टैरो रीडर थे वो भी पुरुष थे। फॉर्चुनेटली मेरे लिए तो फॉर्चुनेटली है ही है, क्योंकि मैं भी मेल ही हूँ, तो वो मेल थे और उनका नाम था एलास्टर क्राउली। तो उनके डिज़ाइन टैरो हैं ये, और उन्हीं में से ये मैंने आज की पाइल को लिया है, टू ऑफ द कप्स। तो चलिए शुरू करते हैं और आज देखते हैं कि आपके लिए, आप वृषभ राशि हैं, Taurus हैं, और आपके लिए कैसा रहने वाला है ईयर 2022। ठीक है, पहला कार्ड आपके लिए अपीयर हुआ है justice. Second position nine of wands, position number उसको नहीं आना इसलिए दो बार उठाया तो भी नहीं आया। <laughs> Position number three ace of the cups. Tarot की ये खूबी मैं ना पिछले 15-17 साल से देख रहा हूं कि जिस कार्ड को आना होता है वही आता है। कभी-कभी मैं इधर से पकड़ता हूं और छह कार्ड इधर से एक साथ उठते हैं और नीचे वाला हाथ में आता है। मतलब that is this is awesome actually. और कभी-कभी जबरदस्ती निकालते हैं तो दो कार्ड बाहर आ जाते हैं। तो चौथा कार्ड मेरे पास अपीयर हुआ है रीबर्थ, और लास्ट कार्ड आपके लिए अपीयर हुआ है द लॉर्ड। चलिए तो आपके लिए पांच कार्ड्स मेरे पास अपीयर हो चुके हैं Druid Craft tarot deck, Druid Craft tarot deck से। तो पाइल नंबर टू, जैसा कि आप जानते हैं आपके जीवन में उथल पुथल थोड़ी सी मची हुई है। सिचुएशन कंट्रोल और कंट्रोल के बाहर दोनों एक साथ हैं साइमल्टेनियसली। आपने कुछ नया करने की कोशिश करी भी है, उसे उस कोशिश में पीछे भी आए हैं, आगे भी गए हैं, कुछ काम को खत्म भी किया है, किसी काम को शुरू भी किया, मतलब बहुत सारी चीजों का ट्राई मार चुके। और इस ट्राई के बाद आप जो है थोड़ा नाराज से हो जाते हैं जब चीजें और सिचुएशन आपके फेवर में नहीं आती। तो पाइल नंबर टू, सबसे पहली चीज समझे 2022 कैसा रहेगा। अगर एक लाइन में कहूं तो ये जो साल है ये आपके जीवन को परिवर्तित कर सकता है, जिसको कहते हैं ना कि आपकी किस्मत पलट सकता है। लेकिन किस्मत पलटने के लिए कुछ भी, जैसे आपने देखा होगा ना कि कुछ भारी चीज होती है तो उसको पलटने के लिए वो साइड से कुछ हुक लगाते हैं और उससे उठाकर पलट देते हैं तो वो धड़ाम से उठ जाता है। तो वही चाहिए, एक जैक चाहिए, ठीक है, एक आ, जिसको कहते हैं कि आ, कोई औजार चाहिए, कोई वेपन चाहिए जिससे आप अपने काम को कर सकें। तो वेपन क्या है आपका? पहला काम तो यह है आपका कि आप इस बार न्याय के प्रति बिल्कुल कॉन्शियस और सचेत रहें, अन्याय को ना सहें, ना अन्याय को सहने वाले या देखने वाले बने। इसका यह मतलब नहीं है कि हर जगह जाकर के अपनी टांग को फंसाएं और खड़े हो जाएं समाज सेवी की तरह, ये नहीं। यहां इसका मतलब यह है कि अगर कोई व्यक्ति अन्यायी है या अन्याय कर रहा है और आपके सामने कर रहा है और आप उसे रोक सकते हैं तो रोक दें, अगर आपकी क्षमता है तो रोक लें। और जहां क्षमता नहीं है वहां गुस्सा अपने अंदर रखें, शांति भाव से देखें और अपने गुस्से को जाहिर ना करें। नोट कर लें। जैसे मैं एक एग्जांपल बताता हूं, आ, किसी को मैंने एक बार सजेशन दिया था, मतलब ये टैरो रीडिंग में नहीं, जनरली सजेस्ट किया था। कोई पर्सन थे, वो उनको मेरे फ्रेंड थे, फ़ोन करते थे तो वो फ़ोन नहीं उठाते थे, जब भी फ़ोन करें तो फ़ोन ना उठाएं। तो मैंने कहा कि उनका नाम अपने डेस्क के सामने वाइट मार्कर से लिख लो और जब उसका फ़ोन आए तो काट देना।
तो उन्होंने ये किया, जब उसका फोन आया तो उन्होंने कट कर दिया। तो इसको कहते हैं बदला लेना, और बदला हमेशा मीठा होता है, है ना। ये हैरी पॉटर में सेवरस स्नेप ने कहा था। तो यहाँ आपके लिए है कि आप पहली चीज तो न्याय प्रियता की ओर जाएँ, न्याय के प्रति आसक्त रहें, लेकिन अगर आप उस न्याय को रोकने की पोजीशन में नहीं है, मीन्स ऑफिस में बॉस कोई अन्याय कर रहा है, अब आप बॉस को जाकर तो डांट नहीं सकते, तो वहाँ अपने गुस्से को जाहिर नहीं करना, कलीग से भी नहीं बताना, दूसरे से भी नहीं बताना कि अरे ये तो बड़ा कमीना इंसान, नहीं बोलना। क्यों? क्योंकि वो बोलना आपके लिए फायदेमंद नहीं है। अगर आप उसको कंट्रोल नहीं कर सकते तो उसके विरुद्ध जाने की जरूरत नहीं है, शांत रहें। अब यहाँ पर अन्याय के साथ में बने रहने की जरूरत नहीं है, अपोज तो अपने मन में आपने कर ही लिया है। आगे क्या करना है, इंतजार करना है समय का, और जब मौका मिले तो भोंक देना है, घुसा देनी है। <laughs> मीन्स अगर सिचुएशन कभी आपके फेवर में आ जाती है और आपको मौका मिल जाता है इस 2022 में, जो कि मिल सकता है, तो आपको उस व्यक्ति को छोड़ना भी नहीं है, अन्याय को छोड़ना नहीं, बस याद रख लीजिए। रिमेम्बरेंस बहुत बड़ी चीज है। अगली चीज, अगर आप अपने आप में संयमित नहीं रह सकते और झुंझलाहट में आते हैं, जैसा कि कई कई बार आप आ चुके हैं, वो झुंझलाहट आपको आपके लक्ष्य से भटकाती भी है और दूर भी करती है, तो इस चीज को नहीं करना है। किसी भी नए काम को शुरू करने के लिए यह साल बहुत बढ़िया रहेगा। इस साल आप नई चीजों में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, खुद को इन्वॉल्व कर सकते हैं और एक साथ मल्टीपल या टाइम टू टाइम अलग-अलग नई-नई चीजों में इन्वेस्ट कर सकते हैं या शुरुआत कर सकते हैं। किसी काम को पहले आपने बंद कर दिया था, आपका कोई चलता हुआ प्रोजेक्ट रुक गया था, कोई एक काम जो हो रहा था, चल रहा था लगातार, लेकिन उससे आपको पीछे हटना पड़ा एनी how, और आप उसे फिर शुरू करना चाहते हैं, तो उनके लिए 2022 बहुत बढ़िया रहेगा। 2022 is very good. The Lord का कार्ड आपके लिए अपीयर हुआ है, जो बताता है कि स्ट्रेंथ आपकी इस साल बहुत रहेगी, स्टेमिना आपका बहुत अच्छा रहेगा अपने कार्य को करने में, आप अपनी क्षमता को बेहतर तरीके से, बेहतरीन तरीके से इस्तेमाल कर पाएँगे। गुस्सा आपका बहुत ही बेहतरीन रहेगा इस साल, लेकिन उस गुस्से को यहाँ यह भी कहता, थोड़ी देर पहले नाइन ऑफ द वॉन्ड्स ने बताया था और इन्होंने भी कहा कि उस गुस्से को संभालिए, इस्तेमाल करिए। अरस्तु, अरस्तु का नाम सुना होगा आपने, अरिस्टोटल कहते हैं इंग्लिश में। उन्होंने कहा था समझदार इंसान वो नहीं है जो गुस्सा करता है, समझदार इंसान वो है जो गुस्सा करे तो उससे पता होना चाहिए कि गुस्सा कब करना है, कितनी मात्रा में करना है, किस व्यक्ति पर करना है, किस मोमेंट में करना है और कितनी देर के लिए करना है, किस मूड के साथ करना है। ये सारी चीजें आपके कंट्रोल में अगर हैं तभी आप परफेक्टली गुस्सा कर सकते हैं, और ये बहुत बड़ी बात है।
तो ये चीज के लिए प्रैक्टिस करनी पड़ेगी थोड़ी आपको। अदरवाइज अगर किसी मामले में आप स्टक होते हैं तो सबसे पहला हेल्प आपको अपने आप को ही करना है। आप अपने आप को बेहतर सुझाव इस बार दे पाएंगे। आपके आइडियाज बड़े बेहतरीन इस साल हो सकते हैं, लेकिन अपने आइडियाज से हर एक को अवगत नहीं कराना है और अपने आप को सुरक्षित बनाए रखने की पुरजोर कोशिश करनी है। इस बात का ध्यान रखें। सुरक्षित मतलब दूसरे लोग आपका, आपकी इमेज को खराब ना कर सकें। चलिए अब ओशो ज़ेन कार्ड्स लेते हैं और देखते हैं कि आपके लिए अलग-अलग एस्पेक्ट में पाइल नंबर 2 2022 कैसा रहने वाला है। लव, पहला कार्ड आपके लिए आया है शिज़ोफ्रेनिया। लव के लिए शिज़ोफ्रेनिया का जो कार्ड आया है ये कहता है प्रेम संबंध, प्रेम का संबंध। प्रेम तो एक चीज है, कहते हैं ना कि प्यार बिल्कुल प्यार ही है, प्यार से स्पिरिचुअल कुछ नहीं, प्यार तो खुदा है, प्यार ईश्वर है, प्यार ईश्वर का दूसरा, दुनिया भर की डिस्क्रिप्शन, लेकिन प्यार के बारे में है। दो लोगों का प्यार ईश्वर नहीं है, दो लोगों का प्यार स्पिरिचुअल नहीं है, बहुत अलग चीज हो जाती है। दो लोगों के प्यार में स्पिरिचुअलिटी होना अपने आप में बहुत वाइड बात है, बहुत बड़ी बात है। फिर राधा और कृष्ण होना पड़ेगा उन दो लोगों को जब उनके प्रेम में स्पिरिचुअलिटी आएगी। राम और सीता बन जाना पड़ेगा तभी स्पिरिचुअलिटी आएगी। तो उस स्पिरिचुअल लेवल को मैनेज करना भी अपने आप में बहुत टेढ़ा काम है, बहुत बहुत बड़ा और बहुत टेढ़ा काम है। सर्वज्ञ थे, सर्वज्ञाता थे राम, लेकिन फिर भी जानवरों से पूछ रहे थे तुमने सीता को देखा है? हिरन और खरगोशों से पूछ रहे थे तुमने मेरी जानकी को देखा है? क्यों? क्योंकि उस समय का जो भाव विह्वल होना था, भाव विह्वल मतलब इमोशंस में जब वे बहे तो उन्होंने रोका नहीं, खुद को रेजिस्ट नहीं किया। वो जो रामायण में कथा है ना, जो कहते हैं कि खग मृग से पूछ रहे थे, पेड़ों से पूछ रहे थे, वो इमोशन में थे और राम अपने इमोशंस को रोक नहीं रहे थे, रेजिस्ट नहीं कर रहे थे। क्यों? क्योंकि वो प्यार के साथ बह रहा था और जब वो प्यार के साथ बहता है तो बहता ही है, और जब प्यार बहता है तो पूरा बहता है। इसीलिए राम इतने प्रेमपूर्ण हो पाए सीता के जाने के बाद, जब रावण ले गया, कि वानरों से भी उन्होंने संधि करी जो मनुष्य नहीं थे, जो पशु योनि में आते, तो उनसे भी संधि कर ली। वरना राजा के पुत्र थे, किसी भी राज्य में चले जाते कि मेरी पत्नी को रावण ले गया, आपकी सेना चाहिए, कौन मना कर देता? हाँ, सोचकर देखिएगा कभी। <laughs> लेकिन वो इमोशंस थे, जिन इमोशन, लेकिन अब उन इमोशंस में क्या है, उन्हीं इमोशंस में एक मोरल भी है और सेल्फ कंट्रोलिज्म भी है, जिसने वनवास में किसी राजा के घर चौखट पर खुद को जाने नहीं दिया, तो बहुत बड़ी चीज है। तो शिज़ोफ्रेनिया का कार्ड है जो ये लव के बारे में कहता है कि प्रेम के संबंध में आपका अपनी ओर से संपूर्णता या पूर्णता की ओर झुके रहने का अर्थ कतई नहीं कि दूसरा भी ऐसा ही है।
सिचुएशन को मैनेज करना और मैनेज्ड सिचुएशन में खुद को फंसा लेना मीन्स एक ऐसी सिचुएशन, मतलब अब ये सिर्फ उसके बारे में नहीं है कि जो प्रेम संबंध आपके अपनी पत्नी से या अपने जीवन सॉरी अपने लवर से बने हैं, ये प्रेम के बारे में है, लव के बारे में। यहाँ पर मैं स्पेशली निकालने वाला था कि ये जो मतलब मेरी रीडिंग जो थी वो जीवन साथी और प्रेमी प्रेमिकाओं के प्रेम पर ही था ये। लेकिन ये कार्ड कहता है कि प्रेम का संबंध किसी के साथ भी हो सकता है, रिलेटिव के साथ भी, फ्रेंड के साथ भी, सबके साथ हो सकता है। तो उस संबंधों में दूसरे की भागीदारी कितनी है इसका वेट भी करना है। और अगर आपको दूसरे व्यक्ति की भागीदारी नहीं चाहिए, अपनी ओर से आप पूर्णता देना चाहते हैं, तो इस 2022 में आपको सजग रहना होगा, जानबूझ करके जागरूक रहना होगा, क्योंकि प्रेम धोखा भी दे सकता है इस साल, इसलिए सावधान रहें। अदरवाइज में रिलेशनशिप के मामले, अब मैं स्पेसिफिक कर रहा हूं रिलेशनशिप हस्बैंड वाइफ का, उनके रिलेशनशिप में इस साल चीजें कितनी भी खराब हो जाएं मैनेजेबल कंडीशन तक बनी रहेंगी, ठीक है। दूसरे, अगर आपके रिलेशन में कोई प्रॉब्लम नहीं है तो आपका रिलेशन बादलों के पार वाला रिलेशन होगा, बहुत प्यारा, अच्छा और उन्मुक्त। लव रिलेशनशिप में आप आसमानी ख्यालात ना लेकर आए मन में। कार्ड कहता है कि ऐसी उल जलूल की चीजें ना सोचें कि जो ना पहुंच में है और ना वहां तक आप पहुंच सकते हैं। तो प्रेम संबंधों में सजगता, संयमितता दोनों की जरूरत बहुत ज्यादा रहेगी। पाइल नंबर टू आपके लिए इस 2022 में। अब बात करते हैं फैमिली की। इसके लिए कार्ड आया है प्लेफुलनेस, आनंद का अवसर और आनंद के विभोरात्मकता के स्वरूप के साथ में जब एकाकार हो जाएंगे तब फैमिली रिलेशंस में सब कुछ बढ़िया चलेगा। कुछ ज्यादा हिंदी संस्कृत हो गई ना, <laughs> सरल करते हैं। ये कहता है कि स्वयं को लयबद्ध कर दीजिए अपने परिवार के साथ। हर परिवार का एक रिदम होता है, हर फैमिली का एक ऑरा होता है, हर फैमिली की अपनी एक लय होती है, ठीक है। उस लय के साथ यदि आप लयबद्ध नहीं हैं तो परिवार से अलग खड़े दिखेंगे। परिवार से अलग खड़े दिखना भी समझदारी है, ऐसा नहीं है कि नहीं है। परिवार से डिफर दिखना, अपने आप को ऊपर उठाना भी बहुत बड़ी बात होती है। लेकिन अभी 2022 में जरूरत है परिवार के साथ लय में आने की। जब तक आप लय में नहीं आएंगे, परिवार आपकी इन इमेज को उस बेहतरीन तरीके में स्वीकार नहीं कर पाएगा। स्पेसिफिकली यहां पर बहुओं के लिए आ रहा है जो ससुराल में है या जो नई शादी करके जाएंगी, फैमिली के साथ लयबद्ध होने का प्रयास कर लें। अपने एटीट्यूड या अपने एस्पेक्ट या अपनी आइडियोलॉजी को बिल्कुल छोड़ दें, गंगा में बहा दें।
फैमिली के साथ आप टेबल पर बैठ पे बैठ के खाती हैं, उनकी फैमिली मानती है कि जी टेबल पर नहीं बैठते, अन्न तो जमीन पर बैठ के खाते हैं, बहुत बढ़िया, जमीन पर बैठ जाइए, क्या फर्क पड़ता है। पंद्रह मिनट का खाना है, भूमि पर बैठिए, शांतिपूर्वक खाइए, सबके साथ खुश रहिए। हो सकता है जब आप लयबद्धता में आ जाएं तो बाद में परिवार आपकी बात को भी रखे कि कभी-कभी हम टेबल पर भी बैठ सकते हैं या डाइनिंग टेबल ही खरीद लेते हैं, जो भी है। तो अगर आप लयबद्ध होते हैं तो परिवार का पूरा सपोर्ट आपको मिलेगा। लय को तोड़ देंगे तो विद्रोही से दिखेंगे और विद्रोही के साथ परिवार बिल्कुल खड़ा नहीं होगा। फिनांस की बात करते हैं, बड़ा बढ़िया रिपीनेस। रिपीनेस का जो कार्ड है ये बताता है कि आप फिनेंशियल मामलों में एक चीज को साधने की कोशिश में जुट जाइए। अगर आपने गलती से भी या जानबूझ करके या इंटेंशन के साथ दो चार टारगेट बना रखे हैं तो उन दो चार टारगेट को प्रायोरिटी मिले। जैसे ये मेरे क्रिस्टल्स रखे हैं ना, सबसे आगे रेड कलर, फिर पिंक, फिर पर्पल, तो priority, second priority, third priority ऐसे लेकर आ जाइए, ठीक है। उन टारगेट्स को जैसे ही प्रायोरिटी वाइज आप सेट करते हैं, पहला काम तो यह है, और दूसरा काम है आपको कनेक्टिविटी बनानी है कि एक टारगेट अचीव हो जाएगा तो इसका इंपैक्ट दूसरे पर कैसे पड़ेगा और इसके अचीव होने के बाद दूसरे के अचीव होने में आसानी क्या होगी, इसके बारे में प्लानिंग करिए। अगर आप ये कर पाए सचमुच में तो ऐसा ही होगा इस साल। एक के बाद एक के बाद एक के बाद एक के बाद एक आपके फाइनेंशियल गोल सफल होते चले जाएंगे, इस बात का ध्यान रखिएगा। ऑक्यूपेशन के मामले में आया है द सोर्स का कार्ड। व्यापार या जॉब दोनों ही ऑक्यूपेशन होते हैं, सेल्फ एम्प्लॉयमेंट भी ऑक्यूपेशन ही है। इन सारी चीजों में इस 2022 में आपको मतलब जिस तरह का आप मोड़ चाहते हैं अपने ऑक्यूपेशन में, अपने बिजनेस या जॉब में, वो आपको मिलने की संभावना है। लेकिन इसके लिए आपका फोकस बहुत अच्छा होना चाहिए। अगर आप फोकस कर पाते हैं, अगर आप फोकस अपना सही रख पाते हैं और उस चीज से जो आपको चाहिए उससे विमुख नहीं होते तो मिल जाएगी। और विमुख हो जाए तो कभी-कभी होता है ना कि आप मंजिल पर पहुंचकर मुड़ गए तो फिर मामला खत्म। मंजिल पर पहुंचे, मंजिल से मिलें और तब मुड़े, ताकि मंजिल आपके पीछे चलनी शुरू हो। दोनों चीजों में फर्क है। कई बार आपने सुना होगा, कहते हैं कि कुछ लोग जो मंजिल पर पहुंचकर मुड़ जाते हैं, मंजिल उनके पीछे जाने लगती। गलत, एक और कदम चलना है। मंजिल पर पहुंच गए, अब एक कदम चले, मंजिल से मिले, उसे हेलो हाय करें, हाय डियर कैसी हो, मैं तुम्हें खोज रहा था और तुम मुझे मिल गई, अब मेरा काम खत्म, अब मुझे वापस जाना है। तो फिर मंजिल आपके साथ हो जाएगी। मींस वो अचीवमेंट आपके साथ जुड़ गई ना, जिस चीज को अचीव करना चाहते थे वो मिल गई। मीन्स आपने एक प्रमोशन चाहा, कंपनी ने प्रमोशन का लेटर दे दिया। अब कहता है ये कोड की मंजिल पर पहुंचकर मुड़ जाते हैं, वहीं से मुड़ जाइए, लेटर फाड़ के फेंक दीजिए, प्रमोशन नहीं हुआ, मामला खत्म, कंपनी नाराज हो जाएगी, हो सकता है बाहर निकाल दे। प्रमोशन को ले लीजिए, प्रमोट हो जाइए, डेजिग्नेशन को पेपर पर आ जाने दीजिए, आपके पास लेटर आ जाने दीजिए। जब डेजिग्नेशन रीडेजिग्नेट हो गई, सब कुछ हो गया, तो आप उस अहंक, अब ये जो कहते हैं ना मुड़ जाइए, मुड़ जाइए मतलब जैसे पहले थे वैसे हो जाए, अहंकारी नहीं होना है कि है हट जाओ अब तो मैं मैनेजर बन गया, नहीं, फिर गाली देंगे जूनियर्स, ठीक है। <laughs> तो इसका मतलब है कि अब उस मोड में वापस चले जाइए जिस मोड में आप थे, जैसे न्यूट्रल नॉर्मल थे वैसे हो जाइए। उस प्रमोशन का इतना इंपैक्ट मत लीजिए। क्यों? क्योंकि वो जीवन का हिस्सा है, मिल गया ना, अब उसकी क्या जरूरत है। अब उससे आगे देखिए, लेकिन उससे आगे देखने के लिए मुड़िए, फिर पहले जैसे हो जाइए, क्योंकि पहले आप जैसे थे उसी ने तो प्रमोशन दिलाया। अब आप नया व्यक्तित्व लेकर के आ जाएंगे तब तो गड़बड़ हो जाएगी ना। पुराने व्यक्तित्व नहीं तो तरक्की दिलाइए, तो पुराने व्यक्तित्व को फिर से ओढ़िए। ये वही कहता है, कहता है कि चीजों को इस तरह मैनेज करेंगे तो बेटर हो जाएगा। अब बात करते हैं आपके एजुकेशन की। इंटेंसिटी, इंटेंसिटी का कार्ड आपके लिए अपीयर हुआ है। जितनी तीव्रता के साथ आप एजुकेशन के मामले में अपने आप को झोंकना शुरू करेंगे, स्टूडेंट्स आपके लिए है, जितनी तीव्रता के साथ, तीव्रता क्या है, 2022, 2022 लगने वाला है। जैसे अभी अगर आ, मैं स्टार्टिंग की बात करूं, जब ये वीडियो अपलोड होगा तो नवंबर एंड के आसपास चल रहा होगा, जब नवंबर एंड में वीडियो को अपलोड किया गया था, और उसके बाद से बहुत सारा समय अभी बचा हुआ है फाइनल एग्जामिनेशन में स्टूडेंट्स के। तो इंटेंसिटी का कार्ड कहता है, और जो कहता है वो मानिए, झोंकिए खुद को, तीखी एकदम तीव्र गति से झोंक दीजिए। अगर आप तीखी तरह से तीव्र गति से अपने आप को अपनी पढ़ाई में झोंकते हैं तो आपके पूरे कोर्स की तो हैसियत ही नहीं कि वो आपके सामने तैयार ना हो सके। कोर्स तैयार हो जाएगा, कैसे हो जाएगा? क्यों? क्योंकि जब आप अपने आप को रोकना बंद कर देंगे, बुक को उठाएं, पढ़ें और रुकें नहीं। मैंने एक ऐसे स्टूडेंट के बारे में पढ़ा था जो आज एक यूट्यूबर भी हैं और सक्सेसफुल मोटिवेशनल स्पीकर हैं इंडिया की। वो उन्होंने अपने एक वीडियो में भी ये बताया था कि उन्होंने 8 घंटे 9 घंटे की पढ़ाई करी है, 9 आवर्स पर डे की पढ़ाई करी है। फैमिली इतना तंग हो गई कि फैमिली ने उनको पढ़ने से रोकना शुरू कर दिया, तो उन्होंने भी नया तरीका निकाला। वो ये, वो बाथरूम में जाकर के पढ़ाई करती थी। वो वहां तो कोई नहीं डिस्टर्ब कर सकता ना, क्योंकि अंदर से बंद होता है। तो she is very cute and funny. तो ये एक तरीका है अपने आप को झोंक देने का। अगर आप सचमुच अपने आप को झोंक सकते हैं तो हर वो चीज, हर वो उपलब्धि आपको एजुकेशन फील्ड में मिलेगी जो आप चाहते हैं, जिसके आप हकदार हैं।
कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए यहाँ एक चीज आई है कि अगर आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम में इन्वॉल्व हैं तो खुद को झोंके तो, लेकिन खुद को इस तरह नहीं झोंकना है कि आपके सामने कोई और ऑप्शन ना रह जाए। मींस अपने माइंड को उस डिस्टरबेंस की पोजीशन तक नहीं ले जाना है कि अगर ये कॉम्पिटिटिव एग्जाम पास नहीं कर पाए तो फिर दुनिया खत्म, ऐसा नहीं करना है। वो वाला झोंकना नहीं है, वो वन वे है, वो झोंकना नहीं है, वो वन वे है। झोंकना यह है कि अपने आप को इन्वॉल्व कर दीजिए कि मैं तो ये निकाल कर रहूंगी या रहूंगा, ठीक है। तो इस चीज पर ध्यान दीजिएगा। अब बात करते हैं आपके हेल्थ की। देखिए यहां से कार्ड आ गया, <laughs> यहां से निकाल रहा था और यहां से उठना था, सारे एक साथ उठ गए। ओह, कॉन्शियसनेस, लॉर्ड बुद्ध। कॉन्शियसनेस, जैसा कि कार्ड का नाम है, अगर हेल्थ वाइज कॉन्शियसनेस आप बना ले जाते हैं तो आपके हेल्थ से रिलेटेड मामलों में किसी प्रकार की प्रॉब्लम नहीं होगी। आप अपनी हेल्थ को इस 2022 में और ज्यादा इंप्रूव कर पाएंगे। आज्ञा चक्र पर मेडिटेशन करना आपके लिए काफी फायदेमंद हो सकता है। पाइल नंबर टू आपके लिए सिर्फ ये बता रहा हूं, और ये मेडिटेशन पांच मिनट से ऊपर नहीं ले जाना आपको। आंखें बंद करिए और आज्ञा चक्र पर देखने की कोशिश करिए। आंखें बंद करके जब आप अपने आज्ञा चक्र पर देखते हैं तो शुरुआत में आपको पेन हो सकता है। इस पेन के साथ गो थ्रू होइए, ज्यादा हो तो रुक जाइए, तरीका बता रहा हूं। और अपने आप को धीरे धीरे आज्ञा चक्र पर जो मेडिटेशन है उसमें इन्वॉल्व करिए। ये आपके कंसंट्रेशन को भी ठीक करेगा, हेल्थ को भी ठीक करेगा और आपके ब्लड में अगर कुछ एबनॉर्मलनेस है तो उसे भी मैनेज कर देगा। तो पाइल नंबर टू आपके लिए ये थी आज की रीडिंग। आज की रीडिंग कैसी थी, विषय कैसा था, आपके एक्सपीरियंस, आपके अनुभव कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अगले वीडियो में आपसे फिर मुलाकात करूंगा, तब तक के लिए bye bye. Hello pile number three, आप सभी का स्वागत है आपकी रीडिंग में। टू ऑफ द वॉन्ड्स आपने चूज किया था। टैरो की थोथ नाम की जो डेक है उसमें से टू ऑफ द वॉन्ड्स का ये कार्ड लिया गया है जो आप मेरे बगल में देख रहे हैं। इस कार्ड के, इस कार्ड को एलास्टर क्राउली की देखरेख में डिजाइन किया गया था। एलास्टर क्राउली पुरुष थे, मेल थे। <laughs> नॉर्मली tarot card में ज्यादातर महिलाएं होती हैं, पुरुष कम होते हैं। तो वो दुनिया के सबसे सफल टैरो रीडर माने जाते हैं, सबसे विख्यात टैरो रीडर माने जाते हैं और उनका प्रभाव बहुत ज़्यादा टैरो कार्ड्स की दुनिया में माना जाता है, ठीक है। तो ये उनके सुपरविजन में डिजाइन किए गए कार्ड्स हैं। थोथ टैरो डेक इसको कहते हैं। और थोथ के बारे में बता दूं, थोथ नाम जो है ये प्राचीन ग्रीक देवता का नाम है जो बुद्ध के देवता थे, ज्ञान के, बुद्ध के देवता थे, उनका नाम था थोथ। वो भी पुरुष थे। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं Taurus वृषभ राशि पाइल नंबर थ्री। <laughs> ये बढ़िया है ना, हर राशि का अलग रहेगा तो बढ़िया रहेगा। तो चलिए वृषभ राशि पाइल नंबर थ्री आपके लिए रीडिंग अब शुरू करते हैं।
First card appear for you is two of the wands. Card number two is the sun. On the third position it is four of the swords. Card number four आपके लिए अपीयर हुआ है king of the pentacles and last card is for you is princess of the wands. Princess of the wands means page of the wands. ठीक है, तो आपके लिए पांच कार्ड्स मेरे पास अपीयर हो चुके हैं। तो पाइल नंबर थ्री, जैसा कि आप जानते हैं कि इस समय आपके जीवन में धन को लेकर के काफी ज्यादा सिचुएशन टाइट भी बनी है, टॉट भी बनी है और आपके जीवन में आपको और उन्नति करने के लिए इसकी ज्यादा जरूरत भी है। क्या करें क्या ना करें, ये एक सिचुएशन जो पिछले काफी समय से आपके जीवन में बनी हुई थी। हालांकि आपकी तारीफें होती हैं, आपके ज्ञान की चर्चाएं भी हो जाती हैं कभी-कभी, और आपकी जो उपलब्धियां हैं उनको सराह भी दिया जाता है, मतलब उनके बारे में अच्छी-अच्छी बातें कर दी जाती होंगी ऑफिस में या बिजनेस के क्षेत्र में। लोग कहते होंगे कि अरे आप तो बड़े अकलमंद व्यक्ति हैं, बड़े समझदार इंसान हैं, लेकिन क्या करें सारी समझदारी का जब बिजनेस नहीं ग्रो कर रहा, क्या करें इस अकलमंदी का, क्या करें इस टैलेंट का जब जॉब में आगे ग्रो नहीं कर रहा है, सैलरी नहीं बढ़ रही। तो ये जो सारी प्रॉब्लम्स हैं, इन प्रॉब्लम से दो चार आपको इस साल भी होना होगा, लेकिन पॉजिटिविटी के साथ। इस साल की पॉजिटिविटी थो, थोड़ी सी डिफर आई है, आपके लिए चीजें अलग ढंग से आई हैं। कैसे? सबसे पहले तो ये समझें कि अगर आप साइमल्टेनियसली दो सिचुएशंस को मैनेज करने की कोशिश में थे जो नहीं हो रही थी, तो इस साल सिचुएशन मैनेज हो जाएगी। आपके सम्मान में, आपके यश में इस, इस साल वृद्धि होगी, कीर्ति में वृद्धि होगी, लेकिन आप अपने आप को निराश, हताश, उदास होने से रोक नहीं पाएंगे। लेकिन अपने आप को इस पोजीशन में जाने से रोकने का तरीका भी है। तरीका क्या है? देखिए, सिचुएशन को कभी-कभी एक साथ मैनेज करने की कोशिश या मल्टीपल प्रॉब्लम्स को देख करके खुद को निराश कर लेना, या फिर उन लोगों का सपोर्ट और सहयोग करना या मांगना जो लोग एक्चुअली इसके लायक नहीं है, ये सारी चीजें आपको उदास और निराश करती हैं। कभी आपने सुनी है कहानी कि जब रोम जल रहा था तो नीरो बंसी बजा रहा था। नीरो एक चरवाहा था जो अपनी भेड़ों को चराने के लिए पहाड़ी की तरफ गया था। रोम का बाशिंदा था, रोम में रहता था। रोम इटली का एक शहर है, पुराने समय की बात है ये, और ये सच्ची घटना है जो बता रहा हूँ, ऐसे कहानी नहीं है ये, सचमुच में ऐसा हुआ था। और वो ईयर में मिस कर गया हूँ कौन सा ईयर था। <laughs> इतिहास के स्टूडेंट जानते होंगे कि In which year Nero was exist in Rome. तो रोम में जब नीरो पहाड़ी पर अपनी भैंस, सॉरी, अपनी भेड़ों को चराने के लिए ले गया तो वहां पर भेड़ें चर रही थी और वो बैठ करके एक पेड़ की छांव में बंसी बजा रहा था और उसका रोज का यही काम था और वो उसकी धुन में मगन था। एक दिन ऐसा हुआ, बंसी बजा करके जब वो वापस पलटा तो उसने देखा पूरा शहर जलकर खाक हो गया है और उसे पता भी ना था। तब से यह कहावत बनी कि जब रोम जल रहा था तो नीरो बंसी बजा रहा था। यही आपको करना है, आपको इस बार नीरो बनना है। अगर आप किसी कंपनी में जॉब करते हैं, पहली चीज, और सिचुएशन उस कंपनी में खराब होती है तो इसका यह मतलब नहीं कि आपकी जिंदगी खराब हो रही है। भाग जाइए उस कंपनी को छोड़कर, निकलिए ना, कौन रोकता है आपको? हर चीज को कंट्रोल करना, मैनेज करना आपका काम नहीं है फैमिली में, यह समझिए। जब रोम जले तो नीरो बन जाइए। कभी-कभी चीजों को खराब होने देना चाहिए, कभी-कभी चीजों को थोड़ा सा डिस्टर्बिंग होने भी देना चाहिए, ठीक है। जैसे चाइना में कहते हैं कि वहां पर रूल है कि अगर किसी डूबते हुए इंसान को आप बचा लें तो आपको सजा हो सकती है, और वो इसलिए क्योंकि वहां के कानून के हिसाब से आपने उसकी मौत खराब कर दी, उसकी जिंदगी में मरना लिखा था इसलिए वो डूब रहा था, आपने वो खराब कर दिया। अगर उसे बचना लिखा होता तो एनी how वो खुद बच लेता, आपकी जरूरत नहीं थी। तो don't be too much helpful, be a Nero. तो <laughs> तो ये काम आपको करना है, लेकिन नीरो की तरह नहीं करना कि नीरो तो चैन की बंसी बजा रहा था, कुछ कर थोड़ी रहा था, गेन थोड़ी कर रहा था। आपको गेन करना है, स्टार्टिंग तो नेरो से करनी है लेकिन फिर गेन करना है, ठीक है। इसीलिए कंपनी ने अपने सॉफ्टवेयर का नाम नेरो बर्निंग रखा था। <laughs> सॉफ्टवेयर कंपनी थी जो, अब छोड़िए इस चीज को। तो ये कार्ड कहता है कि सिचुएशन कितनी भी आपके पक्ष में हो या ना हो, अगर सिचुएशन आपके पक्ष में है तो उसका खूब फायदा उठाइए, फिर छोड़ना नहीं है, निचोड़ डालिए आखिरी बूंद तक। और कहता है अगर सिचुएशन आपके पक्ष में नहीं है तो ऐसा प्रिटेंड करिए जैसे आपसे कोई लेना देना नहीं है। Be and become a Nero. इसलिए नीरो की कहानी सुनाई। और अगर किसी ने गलती से बीच में क्लिक मारा हो ना तो पीछे जा करके देखो। <laughs> अच्छा, अगला आपको क्या करना है, आपके लिए किंग ऑफ द पेंटाकल्स का कार्ड आया है 2022 को रिप्रेजेंट करता हुआ। तो 2022 को अगर king of the pentacles represent कर रहे हैं, दैट मींस इस साल बहुत ज्यादा पोटेंशियल इस चीज की है कि आपका पर्सनल फाइनेंस इंप्रूव हो सके। लेकिन उसे अगर इंप्रूव करना है तो आपको अपने ऊपर फोकस करना है। जब मैंने कहा कि पर्सनल फाइनेंस इंप्रूव हो सके तो कोशिश भी पर्सनल लेवल पर पर्सनल ग्रोथ के लिए करनी है, फैमिली के लिए, मम्मी के लिए, पापा के लिए, बीबी के लिए, बच्चे के लिए नहीं करनी है। अपने आप को अमीर बनाना है। सीधा ऐसे कॉलर पकड़िए, टाइट करिए और बोलिए कि खुद को अमीर बनाना है। टी शर्ट पहने तो टी शर्ट को ऊपर कर लीजिए।
आगे बढ़िए, ये साल बहुत हेल्प करेगा। अब बात करते हैं प्रिंसेस ऑफ वॉन्ड्स की। पहली चीज तो यह है कि समाज में आपकी जो पोजीशन है उसे और बेहतर बनाने में यह साल हेल्प करने वाला है, लेकिन अगर आप गलती नहीं करते तो। गलती क्या होगी? जल्दीबाजी और दिखावा। सिर्फ दो गलतियां हैं जो आपसे होंगी और इन्हीं की वजह से आपकी पोजीशन डाउन होगी। अगर आप जल्दीबाजी से बच लें और दिखावा ना करें, सोच करके काम करें, प्लान करके, जैसे कभी-कभी शादी में जाते हैं ना तो प्लान करते हैं अच्छा ये वाला जमेगा आज, है ना, कि सिचुएशन के अकॉर्डिंग शादी में ये वाला, बर्थडे पार्टी में ये वाला, तो क्या करते हैं आप? आप प्लान करते हैं, है ना। महिलाएं भी प्लान करती हैं कि अरे नहीं नहीं फला की शादी में ये पहना था, ये मत पहन के जाओ, वहां फला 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 आ रही हैं, वो पहचान जाएंगी। महिलाओं में बहुत अच्छी एक तो आ, याद रखने की प्रवृत्ति अच्छी होती है ना, महिलाओं को याद रहता है कि फला पर्सन ने तीन साल पहले उसकी शादी में कौन से कलर की साड़ी पहनी थी। तो अगर आप महिला हैं तो अपने आप को देखिए, मैं हुट नहीं कर रहा, मैं बता रहा हूं तरीका। तरीका क्यों बता रहा हूं? क्योंकि कार्ड मुझे बताता है कि ये भी बोल भाई, क्योंकि प्रिंसेस है, princess of the wands, card को दिखा दूं, प्रिंसेस ऑफ द वॉन्ड्स। तो ये कहती हैं कि महिलाओं को इस साल अगर अपनी इमेज को और उठाना है तो अपनी मेमोरी पावर का इस्तेमाल कर लें। इसीलिए बता रहा था, ऐसे नहीं मैं मजाक कर रहा था शादी का एग्जांपल देकर के। मेमोरी पावर उसके लिए इनकरेज। अब कभी-कभी कुछ महिला कहते हैं ना मेरी तो याददाश्त कमजोर होगी। अरे कैसे कमजोर होगी मैडम आपकी याददाश्त? आपको तो ये भी याद है ना कि तीन साल पहले, चार साल पहले फला की शादी में आपने कौन सी साड़ी पहनी थी अलमारी में से, आप बता सकती हैं। तो अब इससे ज्यादा क्या याददाश्त चाहिए? हाँ काफी है ना। तो इससे मोटिवेट होइए, कभी बैठ जाइए शांति से, सोचिए कि अच्छा मेरे को इतनी चीजें याद रहती हैं तो अपनी पढ़ाई की चीजें भी याद रह सकती हैं। अगर आप किसी चीज में गेन करना चाहती हैं, बिजनेस में ही हैं, तो उसमें अगर कहीं कुछ मिस हो रहा है मेमोरी की वजह से, तो उसे भी सिर्फ स्टेट ऑफ माइंड को चेंज करिए, मेमोरी पावर आपकी इंप्रूव होगी और उसका इस्तेमाल करिए अपनी रेपुटेशन को बढ़ाने में। पॉइंट नंबर वन। अगला पॉइंट आपके लिए यह है कि उसी अब ये सभी के लिए बात कर रहा हूं, महिला पुरुष सभी के लिए, रेपुटेशन को बढ़ाने में यह साल न सिर्फ हेल्प करेगा बल्कि आपके रेपुटेशन को नेक्स्ट लेवल पर भी ले जा सकता है और समाज में आपको सम्मानित व्यक्ति बना सकता है। चलिए अब देखते हैं कि टैरोजेन कार्ड यानी ओशो टैरोजेन जो हैं ये आपको क्या बताते हैं कि अलग-अलग एस्पेक्ट पर 2022 आपका पाइल नंबर थ्री कैसा रहेगा। थोड़ा सा कार्ड्स मेरे नाराज <laughs> जब ये गिरते हैं तो मैं जान जाता हूं इनको थोड़ी सी ज्यादा शफलिंग की जरूरत है। चलिए इनको डबल शफलिंग कर देते हैं एक और बार। अभी रेडी नहीं है। टैरो में जब तक शफलिंग अच्छे से नहीं हो जाती तब तक, मतलब जब तक कार्ड्स रेडी नहीं होते शफलिंग करनी चाहिए। तो चलिए अब आपके लिए लव के मामले में कार्ड आया है एग्जिस्टेंस। एग्जिस्टेंस का कार्ड अपने आप में बड़ा गजब का कार्ड है। इस बड़े, मैंने शायद कभी किसी वीडियो में बोला था, इस बड़े और अबूझ ब्रह्मांड में, ठीक है, ये जो हमारा पूरा यूनिवर्स है, ये एक तरह से अबूझ भी है और बेफिक्र है। इस अबूझ, बेफिक्र और बड़े ब्रह्मांड में मेरी और आपकी कोई वैल्यू नहीं है। हम बुलबुले की तरह हैं। मीन्स अगर इस पूरे ब्रह्मांड से इस पृथ्वी को हटा दिया जाए तो इस पूरे ब्रह्मांड को कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, सब वैसे ही चलता रहेगा, कुछ फर्क नहीं पड़ेगा। लेकिन आपकी जो एग्जिस्टेंस है, आपकी, वो आपके लिए मेजर करती है, और चूंकि आपकी अपनी एग्जिस्टेंस आपके लिए मेजर करती है, इसलिए आपको अपने लव रिलेशनशिप के मामले में अपनी नैतिकता और अपनी पकड़ दोनों बनाए रखनी है। नैतिकता में आपको अपने प्रेम की प्रदर्शना के प्रति पूरी तरह सजग और सचेत रहना है। बोलिए आई लव यू, अगर शादी हो गई है, पत्नी से बात कर रहे हैं, पति से बात करते हैं, भले 20 साल बीत गया आपकी शादी को, होता है ना, मेरे कई व्यूवर्स ज्यादा एज के भी हैं तो उनको भी मैं बता रहा हूं, छोटे लड़के लड़कियां तो I love you I love you बोलते ही रहते हैं, जैसे गोलगप्पा खाते हैं ऐसे दिन भर में 20 बार बोलते हैं आई लव यू। तो अगर आपकी एज, यहाँ स्पेशली ओल्ड एज के लिए आया है, थोड़ा सा ज्यादा उम्र वालों के लिए, कि अगर आपके प्यार है आपको अपने स्पाउस, अपने पत्नी या अपने पति से, तो उस प्यार की प्रदर्शना करिए, उसे दिखाइए, क्योंकि जो दिखेगा वही समझ में आएगा, नहीं दिखेगा तो क्या समझ में आएगा। आप अलमारी में 500 कपड़े रख लें और फटे हुए पहनकर घूमें तो कोई मानेगा आपके घर में 500 कपड़े हैं आपके पास? कोई नहीं मानेगा ना, लोग यही मानेंगे अगर भिखारी इंसान होगा। तो इसलिए मैनेज करें। दूसरा, अब टीनेजर्स और नॉर्मल लोगों के लिए है कि जब आप अपने लवर, अपने प्रेमी, अपने पति पत्नी या जिसके भी साथ जिसको आप प्यार करते हैं उसके साथ हैं, तो उसकी पूर्णता और समग्रता में भी रहें, यानी कि उसकी एग्जिस्टेंस को भी इंप्रूवली एक्सेप्ट करें, माने और उसको भी उतना अधिकार, सम्मान और प्यार दें। ऐसा नहीं है कि खाली आपको प्यार चाहिए, उसे भी चाहिए। पूरा इक्वलिटी देना शुरू करें। अगर आप इक्वल इक्वल नहीं कर सकते हैं तो आपके प्यार में कमी रह जाएगी। इम्बैलेंस लव बिल्कुल बेकार होता है। आप ज्यादा प्यार करते हैं, कोई आपको कम प्यार करता है तो काहे का प्यार? वो ज्यादा प्यार करे आप कम करें तो काहे का प्यार? बराबर होना चाहिए पलड़ा, एकदम इक्वल इक्वल, तभी आता है मजा। फैमिली की बात करते हैं, मैच्योरिटी का कार्ड आया है। फैमिली की बातों को इस साल आपको सुनना ज्यादा और रिएक्ट कम करना चाहिए। जितना ज्यादा सुनने की कोशिश करेंगे फैमिली की बातों को, उतना फैमिली लाइफ में इंप्रूवमेंट, सम्मान, आशीर्वाद सब कुछ प्राप्त होगा। इस 2022 में आपका पारिवारिक जीवन आपके लिए बेहतर रहेगा, पारिवारिक जीवन से संतुष्टि मिलेगी आपको, और अगर विवाह योग्य आपकी उम्र है तो संभावना है कि इस वर्ष आपकी शादी भी हो जाए। ठीक है, अब बात करते हैं फाइनेंशियल मामलों की। शिज़ोफ्रेनिया आपका आया है, यह कहता है फाइनेंस के मामलों में इस साल थोड़ा सा मैनेजमेंट अपना सही रखना होगा। जैसे मैंने थोड़ी देर पहले बताया था ना, ड्राइड क्राफ्ट में आया था, नेरो बन जाइए, यही है मैनेजमेंट। चीजों को मैनेज करने के लिए अपनी साइड की पकड़ और दूसरी साइड की पकड़ दोनों पर आपका ध्यान होना चाहिए। अगर आप एक ही तरफ का ध्यान देंगे तो दूसरी तरफ डिसबैलेंस हो जाएगा। लेकिन अगर कुछ सिचुएशंस ऐसी हैं जहां आप पर्सनली चैनलाइज हो सकते हैं अपने लिए और अपनी ग्रोथ कर सकते हैं और दूसरे की ऐसी तैसी दूसरे का ध्यान ना दें तो भी आपका नुकसान नहीं होगा, तो बिल्कुल वही करना चाहिए। और अपने जॉब से रिलेटेड मामले, ये स्पेशली जॉब वालों के लिए फिर से आया है, अगर अपने जॉब से रिलेटेड मामलों में आप पिछले लंबे समय से परिवर्तन करने का प्लान कर रहे थे तो 2022 2022 सबसे परफेक्ट है परिवर्तन कर देने के लिए। छोड़िए, निकलिए, आगे बढ़िए। तो गवर्नमेंट जॉब की भी बात करते हैं। अगर आप गवर्नमेंट जॉब में हैं और आप अपनी जॉब में एक ऐसी सिचुएशन में हैं जहां आपने अपनी पकड़ को इस तरह बनाया हुआ है कि जरा सी गलती और आपके लिए मुसीबत, तो आपको उस सिचुएशन में अपनी पकड़ पहले तो बनाए रखनी है और साथ ही साथ आपको वो तरीका, वो रास्ता ढूंढने की कोशिश करनी है कि आप इस मामले में क्या करेंगे। देखिए, गवर्नमेंट जॉब वालों के लिए यहां पर सिंपल चीज ये आ रही है कि अगर आप एक गवर्नमेंट जॉब में हैं और फाइनेंशियल मामलों में आप इस जॉब के भरोसे ही अटक गए हैं और आगे नहीं बढ़ पा रहे, तो आपको यहां पर इसी के भरोसे न रहकर थोड़ा आगे बढ़ने का प्रयास भी करना चाहिए। ठीक है, इस चीज का ध्यान दीजिएगा। अब बात करते हैं ऑक्यूपेशन की। ऑक्यूपेशन मतलब आप जो बिजनेस या जॉब करते हैं उनके बारे में। रिपनेस का कार्ड आया है, रिपनेस, और ये कार्ड सिंपल चीज बताता है कि आप अपने जीवन के लक्ष्य के प्रति जितना सजगता दिखाएंगे वो अचीव उतनी जल्दी होगा और अगले लक्ष्य तक पहुंचना भी उतनी जल्दी होगा। लक्ष्यों की प्राप्ति, आपके टारगेट्स तक आपकी अचीवमेंट जरूर हो जाएगी और जल्दी हो जाएगी इस 2022 में। आप अपने बिजनेस से रिलेटेड मामलों में कुछ नए निर्णय ऐसे ले सकते हैं जो आपके बिजनेस को और इंप्रूवमेंट देंगे, और जॉब से रिलेटेड मामलों में आपको अपनी स्किल सेट्स को और इंप्रूव करके जॉब में और ज्यादा पकड़ बनाए रखने की कोशिश करनी चाहिए। अब बात करते हैं एजुकेशन की। आपके लिए द मेजर का कार्ड आया है। यह कहता है एजुकेशन के मामलों में अगर आपने खिचड़ी बना दी तो सब हो जाएगी गड़बड़, इसलिए ध्यान करें और ध्यान से पढ़ाई करें। ध्यान करें, ध्यान करें मतलब थोड़ा मेडिटेशन करें ताकि कंसंट्रेशन बढ़े। ध्यान क्या करना है आपके लिए, पाइल नंबर थ्री वृषभ राशि सिर्फ आपके लिए है, दूसरे लोगों के लिए नहीं। आपके लिए ध्यान के मामले में आपको सिंपल मेडिटेशन टेक्निक्स का इस्तेमाल करना चाहिए, जिसमें आंखें बंद करके दो मिनट दस मिनट बैठना होता है, उससे कंसंट्रेशन बढ़ेगा। इन चीजों के अलावा अगर आप अपनी पढ़ाई को, अपने एजुकेशन को सिस्टमेटिक वे में नहीं चलाएंगे तो सारी मुसीबतें शुरू हो जाएंगी, और अगर सिस्टमेटिक वे में चलाते हैं तो प्रॉब्लम्स नहीं होंगी। इस समय आपको चाहिए या 2022 में आपको चाहिए कि उस सिस्टमेटिक वे को, उस सिस्टमेटिक प्रोसीजर को फॉलो करते रहें और उस फॉलोअप में पीछे ना हटें।
अब बात करते हैं आपके हेल्थ की। हेल्थ के लिए द ड्रीम का कार्ड आया है। अच्छा, ये मजेदार है। हो सकता है आप करते हो, हो सकता है आपने सुना हो, ऐसे लोगों के बारे में सुना होगा जो कहते हैं कल से एक्सरसाइज शुरू करेंगे, अगले महीने से जिम ज्वाइन करेंगे, मुझे अब अपनी डाइट को मैनेज करना है, मैं फला चीज छोड़ने वाली हूं, मुझे ये चीज नहीं खाना है, कल से समोसा बंद, <laughs> फिर से ये बंद, फिर वो बंद, और सब चालू रहता है, कुछ बंद नहीं होता, कुछ शुरू नहीं होता। जिम भी जाते हैं तो जैसे मेरे एक फ्रेंड थे, जिम जाते थे, अगर देख रहे हो डियर तो हाय <laughs> नाम नहीं बताऊंगा, तो वो जिम जाते थे और जिम में एक्सरसाइज करने के बाद मार्केट में बाहर निकलते, जाकर के रबड़ी खाते थे और पनीर खाते थे। तो वो मिठाई वाला कहता था कि इनकी बॉडी तो कभी भी पीछे, मतलब इनका जो पेट है वो कभी अंदर नहीं जा सकता। क्यों? क्योंकि ये उस तरह से इंप्रूवमेंट लाना ही नहीं चाहते, सिर्फ सपना देख रहे हैं। ड्रीम का कार्ड कहता है सपने देखेंगे तो हो चुकी हेल्थ ठीक। सपने देखिए लेकिन उस पर काम करिए, कर्म का फल मिलेगा, अकर्म का फल नहीं मिलता। ड्रीम बहुत बेहतरीन चीज होती है। एक सपना आपको बना या बिगाड़ दोनों सकता है। अच्छा सपना आपको बना सकता है, एक बुरा सपना बिगाड़ सकता है। एक ऐसा सपना जिसे पूरा करने की हिम्मत जुटा ली वो अचीव हो सकता है, और एक ऐसा सपना जिसने आपको डरा दिया और पीछे धकेल दिया वो आपको जीवन पथ पे पीछे ले जा सकता है। यहां हेल्थ के लिए कार्ड आया है। अच्छी हेल्थ आपका सपना हो सकता है, लेकिन आपके प्रयास इस साल सतही रहेंगे। आप अपने आप में इन्वॉल्व, अपने आप में फंसे, अपनी मुसीबतों, अपने समस्याओं के सामने घिरे, बेबस और बेसहारा बैठे सिर्फ अपने सपनों को देखते रह जाएंगे। इन चीजों को बता तो दिया मैंने कि ये होगी, लेकिन अक्सर मैं कहता हूं कि आपका जो फ्यूचर है आपके डिसीजन से बदल सकता है। इसीलिए टैरो गाइडेंस बेसिस पर है और टैरो को इसीलिए बहुत बेहतरीन गाइड माना जाता है, क्योंकि जब हम आपको गाइड करते हैं एज पर द टैरो तो आपकी लाइफ में परिवर्तन आने शुरू होते हैं। तो इसलिए अपनी हेल्थ में इंप्रूवमेंट के लिए जो प्लानिंग्स हैं, जो सपने हैं, उन्हें पूरा करने की कोशिश ग्राउंड लेवल से करें। जल्दी अचीव नहीं होगी चीजें, थोड़ा समय लगेगा, बट ग्राउंड लेवल से काम करें। हेल्थ के मामले में आपके द्वारा सोचे गए आइडियाज तो अच्छे होंगे, लेकिन लिए गए डिसीजंस में प्रॉब्लम हो सकती है। तो इसलिए अपने डिसीजंस पर फोकस करें ताकि आपकी हेल्थ अच्छी और इंप्रूव हो सके। पाइल नंबर थ्री, ये थी आपके लिए आज की रीडिंग कि 2022 वृषभ राशि के लिए कैसा रहेगा। आज का वीडियो, आज का टॉपिक आपको कैसा लगा, अपने एक्सपीरियंस, अपने अनुभव कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें। इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अगले वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए बाय बाय।